सुप्रभात प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? प्यारे बच्चों, बहुत ही जल्द आपकी वार्षिक परीक्षा शुरू होने वाली है। तो आज हम क्या करेंगे? आज हम तो प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी विषय का REVISION करेंगे। ये वर्क हम पहले करना बहुत अच्छे से सीख चुके हैं, हमने इसकी बहुत डेली प्रैक्टिस की है। तो आज हम इसका REVISION कर रहे हैं। आपको एग्जाम किस तरह से पूछा जाएगा मैं आपको बताऊंगी। तो आप सेम इसी तरह से ही अपनी हिंदी की कॉपी में इनकी तैयारी करेंगे अपनी वार्षिक परीक्षा की। तो चलिए हम शुरू करते हैं। हमारा प्रश्न नंबर एक है, स्वर लिखिए अ से अह तक। हमें क्या करना है, सबसे पहले आपको एग्जाम में सेम इसी तरह से क्वेश्चन दिया जाएगा, आपको स्वर लिखना रहेंगे। तो आप क्या लिखेंगे, स्वर लिखेंगे। अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अम, आहा। तो प्यारे बच्चों, आज हमने हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था स्वर लिखिए। तो हमने, अ, स्वर लिखे अ से ह तक। तो आपसे हम इसी तरह से इस कार्य को अपनी हिंदी की कॉपी में पूरा करेंगे। एग्जाम में भी सेम आपको इसी तरह से इस कार्य को करना रहेगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन इज, प्रश्न नंबर दो है, व्यंजन लिखिए क से ज्ञ तक। व्यंजन, अब हम यहाँ पर हमारा जो प्रश्न नंबर आपका दो रहेगा वो है व्यंजन। तो आपको क्या करना रहेगा, क से ज्ञ तक आपको सभी व्यंजनों को लिखना रहेगा। तो हम इसकी एक बार फिर से हम REVISION कर रहे हैं हमारी हिंदी की कॉपी में। आप इस तरह से लिखेंगे, क, ख, ग, घ, अंग, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह, श, त्र, ज्ञ। तो प्यारे बच्चों, आज जिस तरह से हमने क से ज्ञ तक सभी व्यंजनों को लिखा, तो आप सेम इसी तरह से इस कार्य को अपनी हिंदी की कॉपी में पूरा करेंगे और एग्जाम में भी आपको सेम इसी तरह से इस कार्य को पूरा करना रहेगा। तो आप इसके अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे, आपको इसकी डेली प्रैक्टिस करना है। हमारा प्रश्न नंबर तीन है, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। ये आपकी क्या करना है, आपको रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। इस कार्य को भी हमने बहुत अच्छे से करना सीख लिया है। यहाँ पर हमें म वर्ण दिया गया है, र वर्ण दिया गया है, तो हम यहाँ पर यहाँ पर हम कौन सा वर्ण लिखेंगे? ग, म, ग, र, क, ल, म, कलम, भ, ग, त, भगत, फ, स, ल, फसल, म, ट, क, मटक, ब, त, ख, बतख, न, य, न, नयन, स, ड़, क, सड़क। तो प्यारे बच्चों, हमारा प्रश्न नंबर तीन था, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो आज जिस तरह से हमने इस कार्य को पूरा किया है, इस कार्य को हमने बहुत अच्छे से करना सीख लिया है, सभी बच्चों को इस कार्य को अच्छे से करना आ गया है। तो आप इसके अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे, एग्जाम में भी सेम आपको इसी तरह से इस कार्य को पूरा करना रहेगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन is, हमारा प्रश्न नंबर चार है, चित्र पहचान कर उनके नाम लिखिए। हमें यहाँ पर चित्र दिए जाएँगे आपको, सेम इसी तरह से आपको क्या करना रहेगा, इनके चित्र पहचान कर आपको इनके यहाँ पर नाम लिखना रहेंगे। यहाँ पर आपको क्या करना है, चित्र देखकर उनके नाम लिखना है। जैसे किसका चित्र है यह? नल का चित्र है, तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पर? न, ल, नल। अगला चित्र देखेंगे किसका दिया गया हमें, किसका चित्र दिख रहा है आपको? हल का चित्र है, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? ह, ल, हल। अगला चित्र देखेंगे किसका दिया गया है। अगला चित्र देखेंगे किसका दिया गया है हमें, कमल का चित्र है, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? क, म, ल, कमल। तो आपसे हम इसी तरह से इस कार्य को करेंगे। न, अगला चित्र देखेंगे किसका दिया गया हमें, किसका चित्र है यह? जग का। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? ज, ज, ग, जग। अगला चित्र देखेंगे किसका दिया गया है, क्या लिखा है यहाँ? दस। यहाँ पर हम लिखेंगे द, स, दस। अगला चित्र देखेंगे किसका है यह? घर का चित्र है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे घ, र, घर। तो प्यारे बच्चों, आज जिस तरह से हमने इस कार्य को पूरा किया है, आप सेम इसी तरह से हिंदी की कॉपी में इस कार्य को पूरा करेंगे। एग्जाम में भी आपको सेम इसी तरह से यहाँ पे चित्र दिए जाएँगे, आपको चित्र पहचान कर उनके नाम लिखना रहेंगे। हमारा अगला प्रश्न है, हमारा प्रश्न नंबर पाँच है, निम्न शब्दों को अलग करके लिखिए। तो प्यारे बच्चों, इस कार्य को भी हमने बहुत अच्छे से करना सीख लिया है। यहाँ पर हमें क्या दिया गया है, यहाँ पर हमें शब्द दिया गया। हमें क्या करना है, हमें एक एक अक्षर को, हमें इस शब्द को हमें अलग करके लिखना है। तो हमें एक एक शब्द को क्या करना है, अलग अलग करके यहाँ पर लिखना है। पहला अक्षर देखेंगे आप कौन सा दिया गया है, उसे यहाँ लिखेंगे, दूसरा अक्षर यहाँ, तीसरा अक्षर यहाँ। तो हमें इन्हें अलग कर करके लिखना है। यहाँ पर क, फिर कौन सा अक्षर दिया गया है, ल, इसके बाद म, क ल म, कलम। अगला शब्द देखेंगे कौन सा दिया गया हमें, शहद। तो पहले हम लिखेंगे श, फिर लिखेंगे हम ह, फिर लिखेंगे हम द, शहद। अगला शब्द देखेंगे आप कौन सा दिया गया हमें, म ह ल, महल। तो पहले हम लिखेंगे म, फिर क्या लिखेंगे हम ह, फिर लिखेंगे हम ल, महल। इसके बाद हमें देखिए क्या दिया गया है यहाँ पर, उधर उधर। तो सबसे पहले कौन सा अक्षर है यहाँ पर? उ। फिर क्या है? ध। फिर क्या है? र। उधर। अगला शब्द लिखेंगे कौन सा दिया गया हमें? नमक, नमक। तो पहले हम लिखेंगे यहाँ पर न, फिर क्या करना है? म, फिर क, नमक। अगला चित्र देखेंगे कौन सा दिया, अगला शब्द देखेंगे आप कौन सा दिया गया हमें? भजन भजन। तो यहाँ पर हम लिखेंगे भ, फिर लिखेंगे हम ज, फिर लिखेंगे हम न, भजन। अगला शब्द देखेंगे कौन सा दिया गया हमें? कलश। तो सबसे पहले हम लिखेंगे क, फिर लिखेंगे हम ल, फिर लिखेंगे हम श, कलश। अगला शब्द देखेंगे कौन सा दिया गया हमें? टहल। तो पहले हम लिखेंगे ट, उसके बाद कौन सा शब्द अक्षर है? ह, फिर अगला अक्षर कौन सा है? ल, टहल। इसी तरह से इस कार्य को भी करेंगे हम। बटन बटन। तो पहले यहाँ पर हम लिखेंगे ब, फिर लिखेंगे हम ट, फिर लिखेंगे हम न। तो देखिए यहाँ पर हमें तीन अक्षरों वाले शब्द दिए गए थे, हमने क्या किया, उन्हें अलग कर करके लिखा। तो अलग कर जब हम करेंगे तो सबसे पहला अक्षर हम यहाँ लिखेंगे, दूसरा यहाँ और तीसरा यहाँ, हमें अलग कर करके लिखना है। तो एग्जाम में भी आपको सेम इसी तरह से यहाँ पे शब्द दिए जाएंगे, सब कुछ आपको इस तरह से दिया जाएगा। तो मैंने जो पेंसिल से जो लिखा है ना, आपको भी सेम इसी तरह से इस कार्य को इसी तरह से लिखना रहेगा जिस तरह से मैंने आपको लिखना सिखाया है। तो आप इसे अपनी हिंदी की कॉपी में पूरा करेंगे और इसका नियमित अभ्यास करेंगे। अगला प्रश्न देखेंगे आप। तो हमारा अब अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर छः है, निम्न अक्षरों को मिलाकर लिखिए। देखिए पहले हमें शब्द दिए गए थे, हमने उन्हें क्या करा था, अलग करके लिखा था। अब यहाँ पर हमें अलग अलग अक्षर दिए गए हैं, अब हमें क्या करना है, इन्हें मिलाकर यहाँ पर लिखना है। इस कार्य को भी हमने बहुत अच्छे से करना सीख लिया है, हम इसकी डेली प्रैक्टिस कर रहे हैं हम स्कूल में। तो आप सेम इसी तरह से इस कार्य को अपनी हिंदी की कॉपी में पूरा करेंगे। एग्जाम में भी आपको सेम इसी तरह से इस कार्य को दिया जाएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पर अलग अलग अक्षर दिए गए, इन्हें मिलाकर यहाँ पर लिखना है।
सब आपको क्या करना है, बहुत इजी है। सबसे पहला वर्ण लिख लेंगे आप यहाँ पे स, फिर उसके बाद क्या दिया गया है र, फिर क्या दिया गया है क, फिर दिया गया है स। तो क्या लिखा है यहाँ पे? स र क स, सर्कस। इसी तरह से इस कार्य को भी आप करते जाएंगे। पहले लिखेंगे आप उ, फिर लिखेंगे ब, फिर लिखेंगे ट, फिर लिखेंगे न, फिर लिखेंगे न। तो क्या बन गया? उबटन। इसी तरह से इस कार्य को भी करेंगे। ब, र, ग, द, अलग अलग शब्द दिए गए, इन्हें मिलाकर लिखेंगे। ब, र, ग, द। क्या कौन सा शब्द बना? बरगद। इसी तरह से इस कार्य को भी करेंगे। थ, फिर दिया गया है र, फिर दिया गया है म, फिर दिया गया है स। अब इसे हम मिलाकर लिखेंगे। सबसे पहले हम लिखेंगे थ, र, म, स, थर्मस। अगले अक्षर देखेंगे कौन से दिए गए हमें। क्या कौन सा शब्द बना? थर्मस। अगले अक्षर देखेंगे कौन से दिए गए हमें। अ, फिर दिया गया है र, द, फिर दिया गया है र, फिर दिया गया है क। तो क्या बन गया? लिखिए आप यहाँ पर अ, द, र, क, अदरक। अगले अक्षर देखेंगे आप कौन से दिए गए हमें। क, फिर स, फिर र, फिर त। अभी ना मिलाकर लिखेंगे क, स, र, त, कसरत। क्या कौन सा शब्द बना? कसरत। इसी तरह से यहाँ पर देखेंगे उ, प, व, न, उपवन। इन्हें हम मिलाकर लिखेंगे। सबसे पहले हम लिखेंगे उ, फिर लिखेंगे प, फिर लिखेंगे व, फिर लिखेंगे हम न, उपवन। अगले अक्षर देखेंगे कौन से दिए गए हमें। पहला दिया है ब, फिर दिया गया है र, फिर दिया गया है त, फिर दिया गया है न। देखिए ये जो चिन्ह है ना, यह इन्हें आपस में मिलाने का चिन्ह है, इसलिए हम इसे यहाँ पर नहीं लिखेंगे। हम इन अक्षरों को ही हमें यहाँ पर लिखना है। जैसे ब, र, त, न, बर्तन।
अगला चित्र देखेंगे आप, कौन सा दिया गया हमें? झ ट प ट, झटपट। झ ट प ट, झटपट। अगले अक्षर देखेंगे आप, कौन से दिए गए हमें? झ ट प ट, झटपट। इन्हें हम यहाँ पर मिलाकर लिखेंगे। झ ट प ट, झटपट। तो प्यारे बच्चों, आज जिस तरह से हमने इस कार्य को पूरा किया है, आप सेम इसी तरह से इस कार्य को अपनी हिंदी की कॉपी में पूरा करेंगे और नियमित इसका अभ्यास करेंगे। एग्जाम में भी आपको सेम इसी तरह से इस कार्य को करना है। अब हमारा अगला प्रश्न है, हमारा प्रश्न नंबर सात है, चित्र को उनके नाम से मिलाइए। मिलाओ। यहाँ पर हमें चित्र दिए गए, यहाँ पर हमें उनके नाम दिए गए। हमें क्या करना है? चित्र देखकर उनके नाम से हमें उसे मिलाना है। जैसे सबसे पहला चित्र देखेंगे आप, किसका दिया गया है? घर का। तो यहाँ पर हमें कौन सा शब्द देखना है? घर। तो हम घर के चित्र को उसके नाम से मिलाएँगे। इस कार्य को भी हमने अच्छे से करना सीख लिया है हमने हमारी कॉपी में। तो आप इसका एक बार फिर से REVISION करेंगे। अगला चित्र देखेंगे किसका है यह? अजगर का चित्र है। तो यहाँ पर आप किस उसके नाम से मिलाएँगे? अजगर, अजगर। अगला चित्र देखेंगे किसका दिया गया है यहाँ पर? किसका चित्र है यह? ध्यान से देखिए, मटर का चित्र है। तो यहाँ पर हम कौन से शब्द से इसे मिलाएँगे? मटर शब्द से। अगला चित्र देखेंगे आप किसका दिया गया है यहाँ पर? बटन का चित्र है। तो यहाँ पर हम कौ-, कौन से शब्द से इसे मिलाएँगे? बटन के शब्द से। अगला चित्र देखेंगे आप किसका है यहाँ? मगर का चित्र है। तो अब यहाँ पर हमें कौन से शब्द से इसे मिलाएँगे? मगर शब्द से। तो यहाँ पर ये है मगर शब्द। अगला चित्र देखेंगे किसका दिया गया हमें? सड़क का चित्र है। तो यहाँ पर हम किससे मिलाएँगे? इसके नाम से मिलाएँगे। अगला चित्र देखेंगे किसका दिया गया हमें? बतख का चित्र है। तो हम इस तरह से उसके नाम से मिलाएँगे। तो प्यारे बच्चों, आपको एग्जाम में भी सेम इसी तरह से इस कार्य को करना रहेगा। यहाँ पर आपको चित्र दिए जाएँगे और यहाँ पर उनके अलग-अलग नाम दिए जाएँगे। तो आपको चित्र देखकर उसके सही नाम से उसे मिलाना है। हमारा अगला प्रश्न है, हमारा प्रश्न नंबर आठ है हिंदी सुलेख। हिंदी सुलेख का मतलब होता है हिंदी राइटिंग वर्क। ये आपका हिंदी राइटिंग वर्क है। आपको यहाँ पर इस तरह से ये वाक्य दिया जाएगा। आपको क्या करना है रहेगा, अच्छे सुंदर अक्षरों में आपको इसे यहाँ पर लिखना रहेगा। लाइन के अंदर लिखेंगे, अच्छे सुंदर अक्षरों में लिखेंगे। झटपट झटपट, सज धज सज धज, कर कर आ, पूर्ण विराम। तो इस वाक्य को आपको इस तरह से आपको लिखना रहेगा अच्छे सुंदर अक्षरों में।
इस कार्य को भी हमने पहले अच्छे से करना सीख लिया है तो एक बार हम फिर से इसका REVISION कर रहे हैं। तो हिंदी की कॉपी में आप सेम इसी तरह से इसकी नियमित अभ्यास करेंगे, डेली प्रैक्टिस करेंगे। झ, ट, प, ट, झटपट। स, ज, ध, ज, सजधज। क, र, कर, आ, पूर्ण विराम। झटपट सजधज करा। झ, ट, प, ट, झटपट। स, ज, ध, ज, सजधज। क, र, कर, आ, पूर्ण विराम। झ, ट, प, ट, झटपट। स, ज, ध, ज, सजधज। क, र, कर, आ, पूर्ण विराम। तो प्यारे बच्चों, ये देखिए, ये आपका हिंदी राइटिंग वर्क है। तो आज जिस तरह से हमने इस कार्य को पूरा किया है, आप सेम इसी तरह से हिंदी की कॉपी में इस कार्य को पूरा करेंगे और आप इसका नियमित अभ्यास करेंगे। ये आपका आज वार्षिक परीक्षा का जो भी हमारा कोर्स था वो पूरा हो चुका है। तो आज जो भी मैंने आपको कोर्स अच्छे से बताया है, जो भी मैंने प्रश्न आपको बताए हैं, आप इनको अच्छे से नियमित आप इनका अभ्यास करेंगे, डेली प्रैक्टिस करेंगे। हिंदी की कॉपी में आपको इस कार्य को पूरा करना रहेगा। एग्जाम में भी आपको सेम इसी तरह से इस कार्य को करना रहेगा। तो आप इनकी डेली प्रैक्टिस करेंगे।